ओम परमात्मने नमः। ऐसी सुगम और सर्वोपरि विद्या के होने पर भी लोग उससे लाभ क्यों नहीं उठा रहे हैं? इस पर कहते हैं कि अश्रद्धा धाना पुरुषा धर्मस्यास्य परंतप अप्राप्य माम निवर्तन्ते मृत्यु संसार वर्तर वतर्मनि। अर्थात अश्रद्धानाम पुरुषा धर्मस्यास्य परंतप। धर्म दो प्रकार के होते हैं, स्वधर्म और परधर्म। मनुष्य का जो अपना स्वतः सिद्ध स्वरूप है, वह उसके लिए स्वधर्म है। और प्रकृति तथा प्रकृति का कार्य मात्र उसके लिए परधर्म है। तो संसार धर्मई रव्यमोह्य माना पीछे के दो श्लोकों में भगवान ने जिस विज्ञान सहित ज्ञान को कहने की प्रतिज्ञा की, राजविद्या आदि आठ विशेषण देकर जिसका बड़ा महात्म्य बताया, उसी को यहाँ धर्म कहा गया है। इस धर्म के महात्म्य पर श्रद्धा न रखने वाले अर्थात उत्पत्ति विनाशशील पदार्थों को सच्चा मानकर उन्हीं में रचे पचे रहने वाले मनुष्यों को यहाँ अश्रद्धाना कहा गया है। यह एक बड़े आश्चर्य की बात है कि मनुष्य अपने शरीर को, कुटुंब को, धन संपत्ति, वैभव को निसंदेह रूप से उत्पत्ति, विनाशशील और प्रतिक्षण परिवर्तनशील जानते हुए भी उन पर विश्वास करते हैं, श्रद्धा करते हैं, उनका आश्रय लेते हैं। वे ऐसा विचार नहीं करते कि इन शरीर आदि के साथ हम कितने दिन रहेंगे और ये हमारे साथ कितने दिन रहेंगे। श्रद्धा तो स्वधर्म पर होनी चाहिए थी और वह हो गई पर धर्म पर। तो अप्राप्य माम निवर्तन्ते मृत्यु संसार वतर्म ही। पर धर्म पर श्रद्धा रखने वालों के लिए भगवान कहते हैं कि सब देश में, सब काल में, संपूर्ण वस्तुओं में, संपूर्ण व्यक्तियों में सदा सर्वदा विद्यमान, सबको नित्य प्राप्त मुझे प्राप्त न करके मनुष्य मृत्यु रूप संसार के रास्ते में लौटते रहते हैं। कहीं जन्म गए तो मरना बाकी रहता है और मर गए तो जन्मना बाकी रहता है। ये जिन योनियों में जाते हैं, उन्हीं योनियों में ये अपनी स्थिति मान लेते हैं। अर्थात मैं शरीर हूँ, ऐसी अहंता और शरीर मेरा है, ऐसी ममता कर लेते हैं, परंतु वास्तव में उन योनियों से भी उनका निरंतर संबंध विच्छेद होता रहता है। किसी भी योनि के साथ इसका संबंध टिक नहीं सकता।
देश, काल, वस्तु, व्यक्ति, घटना, परिस्थिति आदि से भी इनका निरंतर संबंध विच्छेद हो रहा है। अर्थात वहाँ से भी ये हरदम निवृत्त हो रहे हैं, लौट रहे हैं। ये किसी के साथ हरदम रह ही नहीं सकते। ऐसे ही ये ऊर्ध्व गति में, अर्थात ऊँची से ऊँची भोग भूमियों में भी चले जाएँ तो वहाँ से भी इनको लौटना ही पड़ेगा। तात्पर्य यह हुआ कि मेरे को प्राप्त हुए बिना वे मनुष्य जहाँ कहीं भी जाएँगे वहाँ से उनको लौटना ही पड़ेगा, बार बार जन्मना और मरना ही पड़ेगा। तो मृत्यु संसार वतरमनी कहने का तात्पर्य है कि इस संसार के रास्ते में मरना ही मरना है, विनाश ही विनाश है, अभाव ही अभाव है। अर्थात जहाँ जाएँगे वहाँ से लौटना ही पड़ेगा। इसी बात को भगवान ने मृत्यु संसार सागरात कहा है। अर्थात यह संसार मौत का ही समुद्र है, इसमें कहीं भी स्थिरता से टिक नहीं सकते। यह मनुष्य शरीर केवल परमात्मा की प्राप्ति के लिए ही मिला है। तो भगवान ने कृपा करके संपूर्ण कर्म फलों को जो सत असत योनियों के कारण है स्थगित करके मुक्ति का अवसर दिया है। ऐसे मुक्ति के अवसर को प्राप्त करके भी जो जीव जन्म मरण की परंपरा में चले जाते हैं, उनको देखकर भगवान मानो पश्चाताप करते हैं कि मैंने अपनी तरफ़ से इनको जन्म मरण से छूटने का पूरा अवसर दिया था, पर ये इस अवसर को प्राप्त करके भी जन्म मरण में जा रहे हैं। केवल साधारण मनुष्यों के लिए ही नहीं, प्रत्युत महान आसुरी योनियों में पड़े हुए जीवों के लिए भी भगवान पश्चाताप करते हैं कि मेरे को प्राप्त किए बिना ही ये अधम गति को जा रहे हैं। माम प्राप्य कौन्तेय ततो यान्त्य धाम धमाम गते। अप्राप्य माम, मेरे को प्राप्त न होकर पदों से यह सिद्ध होता है कि मनुष्य मात्र को भगवत प्राप्ति का अधिकार मिला हुआ है, इसलिए मनुष्य मात्र भगवान की ओर चल सकता है, भगवान को प्राप्त कर सकता है। माम प्राप्यैव पद से भी यह सिद्ध होता है कि आसुरी प्रवृत्ति वाले भी भगवान की ओर चल सकते हैं, भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए गीता में कहा गया है कि दुराचारी से दुराचारी भी भक्त बन सकता है, धर्मात्मा बन सकता है और भगवान को प्राप्त कर सकता है, तथा पापी से पापी भी ज्ञान के द्वारा संपूर्ण पापों से तर सकता है। एक शहर था।
उसके चारों तरफ़ ऊँची दीवार बनी हुई थी। शहर से बाहर निकलने के लिए एक ही दरवाज़ा था। एक सूरदास अंधा शहर से बाहर निकलना चाहता था। वह एक हाथ से लाठी का सहारा और एक हाथ से दीवार का सहारा लेते हुए चल रहा था। चलते चलते जब बाहर जाने का दरवाज़ा आया, तब उसके माथे पर खुजली आई। वह एक हाथ से खुजलाते और एक हाथ से लाठी के सहारे चलता रहा। तो दरवाज़ा निकल गया और उसका हाथ फिर दीवार पर लग गया। इस तरह चलते चलते जब दरवाज़ा आता, तब खुजली आ जाती। खुजलाने के लिए वह हाथ माथे पर लगाता, तब तक दरवाज़ा निकल जाता। इस प्रकार वह चक्कर ही काटता रहा। ऐसे ही यह जीव स्वर्ग नरक चौरासी लाख योनियों में घूमता रहता है। उन भोग योनि से यह स्वयं छुटकारा नहीं पा सकता। तो भगवान कृपा करके जन्म मरण के चक्र से छूटने के लिए मनुष्य शरीर देते हैं। परंतु मनुष्य शरीर को पाकर उसके मन में भोगों की खुजली चलने लगती है, जिससे वह परमात्मा की तरफ़ न जाकर सांसारिक पदार्थों का संग्रह करने और उन पदार्थों से सुख लेने की में ही लगा रहता है। ऐसा करते करते ही वो मर जाता है और पुनः स्वर्ग, नरक आदि की योनियों के चक्कर में पड़ जाता है। इस प्रकार वह बार बार उन योनियों में लौटता रहता है। यही मृत्यु रूप शरीर संसार मार्ग में लौटता है। यह जीव साक्षात परमात्मा का अंश है। अतः परमात्मा ही इस जीव का असली घर है। जब यह जीव उस परमात्मा को प्राप्त कर लेता है, तब उसको अपना असली स्थान प्राप्त हो जाता है। फिर वहाँ से उसको लौटना नहीं पड़ता, अर्थात गुणों के परवश होकर जन्म नहीं लेना पड़ता। इसको गीता में जगह जगह कहा गया है। अब विशेष बात यह है कि प्राय लोगों के भीतर यह बात जची हुई है कि हम संसारी हैं, जन्मने मरने वाले हैं, यहाँ ही रहने वाले हैं इत्यादि। पर ये बातें बिल्कुल गलत हैं। कारण कि हम सभी परमात्मा के अंश हैं, परमात्मा की जाति के हैं, परमात्मा के साथी हैं और परमात्मा के धाम के वासी हैं। हम सभी संसार में आए हैं, हम संसार के नहीं हैं। कारण कि संसार के सब पदार्थ जड़ हैं, परिवर्तनशील हैं, जबकि हम स्वयं चेतन हैं और हमारे में स्वयं में कभी परिवर्तन नहीं होता। अनेक जन्म होने पर भी हम स्वयं नित्य निरंतर वे ही रहते हैं। भूत ग्राम है स एवायम, और ज्यों के त्यों ही रहते हैं। संसार के साथ हमारा संयोग और परमात्मा के साथ हमारा वियोग कभी हो ही नहीं सकता। हम चाहे स्वर्ग में जाएँ, चाहे नरकों में जाएँ, चाहे चौरासी लाख योनियों में जाएँ, चाहे मनुष्य योनियों में जाएँ, तो भी हमारा परमात्मा से वियोग नहीं होता, परमात्मा के साथ नहीं छूटता। परमात्मा सभी योनियों में हमारे साथ रहते हैं।
परंतु मनुष्यतर योनियों में विवेक की जागृति न रहने से हम परमात्मा को पहचान नहीं सकते। परमात्मा को पहचानने का मौका तो इस मनुष्य शरीर में ही है। कारण कि भगवान ने कृपा करके इस मनुष्य को ऐसी शक्ति योग्यता दी है, जिसमें सत्संग, विचार, स्वाध्याय आदि के द्वारा विवेक जागृत करके परमात्मा को जान सकता है, परमात्मा की प्राप्ति कर सकता है। इसलिए भगवान यहाँ कहते हैं कि इन प्राणियों को मनुष्य शरीर प्राप्त हुआ है तो मेरे को प्राप्त हो ही जाना चाहिए और हम भगवान के ही हैं तथा भगवान ही हमारे हैं। यह बात उनकी समझ में आ ही जानी चाहिए। परंतु ये इस बात को न समझकर मेरे पर सीधा विश्वास न करके मेरे को प्राप्त न होकर संसार रूपी मौत के मार्ग में पड़ गए हैं। यह बड़े दुख की आश्चर्य की बात है। संसार में आना, चौरासी लाख योनियों में भटकना हमारा काम नहीं है। ये देश, गांव, कुटुंब, धन, पदार्थ, शरीर आदि हमारे नहीं है, हम इनके नहीं हैं। ये देश आदि सभी अपरा प्रकृति है और हम परा प्रकृति हैं, परंतु मूल से हमने अपने को यहां पर रहने का मान लिया है। इस भूल को मिटाना चाहिए, क्योंकि हम भगवान के अंश हैं, भगवान के धाम के हैं, जहां से लौटकर नहीं आना पड़ता, वहां जाना हमारा खास काम है। जन्म मरण से रहित होना हमारा खास काम है, परंतु अपने घर जाने को खुद की चीज को कठिन मान लिया जाए, उद्योग साध्य मान लिया जाए, वास्तव में यह कठिन नहीं है। कठिन तो संसार का रास्ता है, जो नया पकड़ना पकड़ना पड़ता है, नया शरीर धारण करना पड़ता है, नए कर्म करने पड़ते हैं और कर्मों के फल भोगने के लिए नए नए लोकों में, नई नई योनियों में जाना पड़ता है। तो भगवान की प्राप्ति तो सुगम है, क्योंकि भगवान सब देश में है, सब काल में है, सब वस्तुओं में है, सब व्यक्तियों में है, सब घटनाओं में है, सब परिस्थितियों में है और सभी भगवान में है। हम हरदम भगवान के साथ हैं और भगवान हरदम हमारे साथ हैं। हम भगवान से और भगवान हमारे से कभी अलग हो ही नहीं सकते। तात्पर्य यह हुआ कि हम यहां के जन्म मृत्यु वाले संसार के नहीं हैं। यह हमारा देश नहीं है, हम इस देश के नहीं हैं, यहां की वस्तुएं हमारी नहीं हैं, हम इन वस्तुओं के नहीं हैं, हमारे ये कुटुंबी नहीं हैं, हम इन कुटुंबियों के नहीं हैं, हम तो केवल भगवान के हैं और भगवान ही हमारे हैं। अतः चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटे को दबाएं और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखें। बोलो जय श्री कृष्ण।